हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों, खटमल के बारे में हम सबने सुना है। अगर किसी बिस्तर में खटमल घुस जाते हैं, पैदा हो जाते हैं या चारपाई में हो जाते हैं, तो उस बिस्तर या चारपा, चारपाई पर सोना नामुमकिन हो जाता है। अगर कोई गलती से लेट भी जाए तो खटमल उसको काटते रहते हैं, सारी रात आपको सोने नहीं देंगे, एक चैन की झपकी आप नहीं ले सकते। तो हम घर पे वो क्या देसी नुस्खा अपना सकते हैं कि बिस्तर से या खट जो चारपाई से हम खटमल को गायब कर दें। नुस्खा लाल मिर्च से होगा दोस्तों। एक लीटर जल में आप 200 ग्राम लाल मिर्च लेकर उनको कूटकर उनको उबालें। उबलते उबलते जब जल 700-800 ग्राम रह जाता है तो तब उसको आप उतार लें और उसको एक कांच की जो शीशी होती है उसमें भर के रख लें। आपने फिर एक स्प्रे करना है उसका, उस जल का आपने स्प्रे करना है चारपाई पर या बिस्तर पर। हर चार घंटे के बाद एक स्प्रे कर दें, पूरा दिन ऐसे ही करते रहें, हर चार घंटे के बाद स्प्रे कर दें। ऐसा अगर आप स्प्रे करते रहेंगे तो एक ही दिन में जो खटमल है उनका सफाया हो जाएगा, झड़ झड़ के नीचे गिरने लग जाएंगे। इस नुस्खे के साथ साथ आप एक और नुस्खा अपना सकते हो। उस चारपाई को आपने धूप में छोड़ना है या उस बिस्तर को कड़ी धूप में छोड़ना है दो दिन के लिए। अगर आप ये काम करते हैं तो भी खटमल जो है गायब हो जाते हैं। तो ये छोटा सा देसी घरेलू नुस्खा खटमल से हमें बचा सकता है दोस्तों। आप ये नुस्खे को अपने मित्रों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें और भी ऐसी अच्छी अच्छी जानकारियाँ देखते रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।